सुबह सुबह टिफ़िन में क्या रखना है, क्या बनाना है, बहुत बड़ा झंझट का काम है। तो चलिए आपका थोड़ा सा काम आसान कर देते हैं। मैं आपके लिए आज लेकर आई हूँ सिंपल सी मसालेदार अरबी की सब्ज़ी। तो फिर चलिए देख लेते हैं ये कैसे बनाई जाती है। अरबी की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें अरबी को अच्छे से धोना है, क्योंकि उसमें बहुत मट्टी होती है। अच्छे से धोने के बाद आप उसे उबालने के लिए रख दीजिएगा और जब अच्छे से उबल जाए उसके बाद ठंडा करिए और इस तरह से छील करके रख लीजिएगा। जब आप अरबी को छील लेंगे तो उसके बाद आपको अरबी को इस तरह से कट करना है। अब यहाँ पर आप चाहें तो इस तरह से गोल कट कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो लंबा कट कर सकते हैं, मर्जी आपकी, जैसा आपको कट करना कर सकते हैं। सबसे पहले डालेंगे दो चम्मच तेल और तेल जो आपको पसंद हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल गर्म होने पर डाल दीजिएगा आधा चम्मच अजवाइन, एक प्याज बारीक कटी हुई, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो बारीक कटी हरी मिर्चें डालेंगे। हल्का गुलाबी होने तक प्याज को अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी को तेल के साथ अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद कटी हुई अरबी इसमें डालेंगे। अब एक से दो मिनट तक आपको अरबी को इसी तरह से भूनना है और उसके बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, आपके अपने स्वाद के हिसाब से लाल मिर्च, दो चम्मच धनिया पाउडर, फोर टीस्पून गरम मसाला, आधा चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर टीस्पून आमचूर पाउडर। आप चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब गैस को धीरे रखेंगे, तीन से चार मिनट तक मसालों के साथ अरबी को अच्छे से भूनेंगे और जब ये अरबी अच्छे से भुन जाएगी तो उसके बाद ये सर्व करने के लिए तैयार है। सर्व करने से पहले बस बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालिए और उसके बाद आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। टिफ़िन में रखिए या फिर आप या फिर घर में अचानक आए मेहमानों के लिए भी बना सकते हैं। अगर आप ये रात को उबाल के रखेंगे तो फिर सुबह आपके लिए और आसान हो जाएगा इसको बनाना। तो फिर बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मसाले जो आपको पसंद है आप अपने स्वाद के हिसाब से डालिए और एंजॉय कीजिए बढ़िया मसालेदार अरबी। मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में।